Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life आज हम फिर हाजिर हैं एक रोचक जानकारी के साथ और आज की हमारी जानकारी है Difference between Thai Jasmine Rice and Sushi Rice ये दोनों चावल ही एशिया में काफी प्रचलिद है जो अपने विशिष्ट स्वाद और विशिष्ट पक्वानों में इस्तमाल किये जाने की वज़ा से आज सबसे पहले है Thai Jasmine Rice आप इस चावल को अब्जर्व कीजे और इस चावल को होम माली भी कहा जाता है जिसका अर्थ होता है महगदार चावल इस धान की फसल यानि कि इस चावल की जो खेती होती है वो कंबोडिया, लाओस और वियत नाम में सबसे ज़ादा होती है Thailand के साथ-साथ और जब इस चावल को पका दिया जाता है तो ये काफी लंबे, महगदार और हलके, मीठे लगते है इसकी खुश्बू हलकी-हलकी जैस्मीन यानि चमेली के फूल की तरह होती है जिसकी वज़े से इसको इसका नाम मिला इस चावल को दुनिया भर में बास्मती के बाद महक और लंबे दानों की वज़े से ही पहचाना जाता है यहां देखे यह है धाई जैस्मीन राइस और यह है बास्मती राइस हो सकता है दिखने में यह आपको एक जैसे दिख रहे हो मगर बास्मती राइस के एज यानि जो किनारे होते हैं बहुत फाइन होते हैं जबकि जैस्मिन राइस के किनारे थोड़े गोलाई में होते हैं, यानि कि इसके किनारे बास्मती की तरह शार्प नहीं होते हैं, ये थाई जैस्मिन राइस बहुत से एशिया के चावल से बने वेंजनों में इस्तमाल किया जाता है, और ये चावल वैसे गुड़ों में थाइ जैस्मिन राइस को आप डेपार्टमेंटल स्टोर और ओनलाइन स्टोर से खरीच सकते हैं जिसके एक किलो का दाम 300 रुपे से शुरू हो जाता है और वैसे यदि आप इस चावल को कच्चा खाएं तो खाते वक्त ये थोड़ा सक्त लगता है विदेशों में अकसर लोग बास्मती और थाइ जैस्मिन राइस को विंजनों में अदल बदल भी देटे हैं भारत में घरों में लोग इसका उपयोग बहुत कम करते हैं मगर रेस्टरॉन और होटल में एजियन और थाई चावल के पकवानों को बनाने के लिए जैस्मिन राइस का ही इस्तमान होता है इस राइस से बने कुछ पकवान आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे और इस चावल में भी चावल के सभी गुण विद्धिमान है और इसमें काफी अच्छी मात्रा में विटमिन बी भी होता है थाई जैस्मिन राइस बनाने के लिए एक कप चावल के साथ आपको डेड़ कप पानी के आवशकता पड़ती है इन चावलों को अच्छी तरह से धोया जाता है परन्तु इसको बास्मती की तरह पकाने से पहले भीगो के रखने की आवशकता नहीं पड़ती यदि आप चावलों को भीगोते हैं तो ये चावल बहुत ही ज़्यादा चिपचिपे बनते हैं आज का हमारा दूसरा चावल है सुशी राइस जो एक ग्लूटनस चावल है यानि की चावल जो चिपका चिपका बनता है इसके इसी गुण की वज़ा से इसको सुशी रोल बनाने में इस्तमाल किया जाता है इस चावल की पैदावार, पूर्वी, दशनी पूर्वी इश्याई देशों में होती है ये ग्लूटिनस चावल सबसे ज़ादा जपान के प्रसिद्ध चावल है वहीं के वेंजन सूशी की वज़े से इसको दुनिया भर में सूशी राइस के नाम से भी जाना जाता है मारे पास ये मध्यम दाने वाले सूशी राइस है जिसका ब्रांड कुकुहो राइस है इसकी खेती एक जपानी परिवार अमेरिका में करता है इस चावल को बनाने से पूर्व अच्छी थरा से धोया जाता है और इसे कम से कम आदा घंटे तक पानी में भिगो कर रखा जाता है और इसमें लगभग देड़ कप चावल बनाने के लिए आपको दो कप पानी की आवशक्ता पड़ती है वैसे हर चावल ग्लुटन फ्री होता है मगर अपने नरम और चिपकने वाले गुण की वजह से इस चावल से प्राप्त आटे को बहुत सारे व्यंजन और ग्लुटन फ्री बेकिंग में भी इस्तमाल में लाया जाता है सुशी राइस चिपके चिपके अधिग मांड वाले चावल होते हैं जिनका उप्योग उत्तर तथा दशिन भारत में कम या लगभग ना के बराबर ही होता है वैसे शुशी राइस को आप भारत के उत्री पूर प्रांतों में खाये जाने वाले ग्लुटन फ्राइस के करीब समझ सकते हैं उत्तर भारत में तो चिपके वे चावल को सस्तर और व्यर्थ का चावल समझा जाता है क्यूंकि जाने अंजाने हर चावलों की तुल्ला बास्मती से कर ली जाती है जो की एक भांती ही है क्यूंकि हर चावल की किस्म अपने में अनेकों गुण समेटे हुए है भारत में इस सुशी राइस का इस्तमाल एजिन वेंजनों में ही किया जाता है सूशी राइस से बने कुछ वेंजन आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे सूशी राइस भी काफी महेंगा होता है जो सिर्फ बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर्स और ओनलाइन स्टोर्स में ही उपलब्ध है इसके एक किलोग्राम का दाम 350 रुपे से शुरू हो जाता है यदि आप सूशी राइस को कच्चा खाते हैं तो ये आपको थोड़ा नरम प्रतीत होता है सूशी राइस में भी चावल के पौश्टिक गुणों के साथ साथ अच्छी मात्रा में रेशे, सिलेनियम और मैगनीज होता है थाई जैस्मिन राइस और सूशी राइस ये दोनों ही आज भारतिये शहरों में काफी प्रसिद हैं बहुत से यूट्यूबर एशन पकवानों में इनका अस्तमाल कर रहे हैं ये दोनों ही चावल गुणों में एक दूसरे से बिलकुल ही विपरीथ हैं तो आप किसी व्यंजन में इनको अदल बदल नहीं सकते हैं फिर भी आप इनके गुणों को ध्यान में रखते हुए कोई इनसे मिलते जुलते भारतिये शावलों का इस्तमाल अवश्य कर सकते हैं और हम आशा करते हैं हमारी आज की इन्फोर्मेशन जैस्मीन राइस और सुशी राइस के बारे में आपकी everyday life में ज़रूर useful रहेगी thanks for watching and keep enjoying our everyday life